प्रदेश में हुई लोग सभा के पहली और दूसरे चरण की मतदान के बाद बिजेपी के प्रदेश अथियक्ष किरिन सहदीव बिजेपी प्रतियाश्यों की जीत के लिए पूरी तरह आश्वस्त है उन्होंने आज जांजगिर चांपा के जिला बिजेपी कारले में प्रेस वारता लेकर बस्तर शेत्र की जनता का भार जता है उन्होंने कहा है कि बस्तर और दूसरी राच में हुई पहली और दूसरी च्वरण की मतदान में लोगों ने बर्चवर कर मतदान में हिस्सा लिया है और बेजेपी की अतरिक्त सर्वे इस मतदान का लाब बेजेपी को मिलने का दावा किया उन्होंने कहा कि देश ही नहीं बलकि विदेश में भी मोधी का नाम चलता है उन्होंने मोधी सरकार की योजना और उपलब्धियों को गिनवाया है उन्होंने कॉंग्रेस को आड़े हाथ लेते वी कॉंग्रेस की चाल चहीता चहरा विहिन होने का रोप लगाया है और कहा कि तब क выгляд के बड़े नेताओं का अपमान हो रहा है जानदार वाले नेता आप कांगरिस की दुरधशा से पार्टे छोड़ने के लिए मजबूर हो गये हैं और भारतिय जंता पार्टे की रहा को अपना कर पार्टे से जोड़ रहे हैं उन्होंने कहा कि exposure सरकार लोगों को लूटने का काम कर रही है और देश की बदहाली के पिछले परतम चरण में और दुती चरण में बहुत अच्छा प्रतिशाद और बहुत आशिरवाद जनता से मिला है और सभाई कुरुप से तीसरे चरण में भी जो साथ लोग सभाद चुनाओं संभावीत अभी जो बचेवें उसमें भी जनता बढ़ चल कर और आप उसके च सरवाधिक लोगत्री में आज लोग उनको पास से दिखना चाहते हैं उनको सुनना चाहते हैं मैं आपको बताओं कि अभी तक मुदी जी की जितनी भी सभाव में चाहे बस्तर मुगी चाहे अन्य उसमें लाखों की संख्या में लोग और बस्तर में तो सुदूर अंचल से समभाग से लोग आगए जबकि वो बस्तर लोग सभा का काड़करम था उनकी योजनाई ही हैं हर व्यक्ति को इसका लाब मिल दाय। उन्होंने पूरे देश की चिंता की पूरे देश वासियों की चिंता की पूरे देशों देश्वाषियों का मान सम्मान बढ़ाया है बढ़ाया है इसलिए एक अलग या करेंगों कि अच्छा मदान हुआ है मदान की प्रतिशत बढ़ी है उनकी मैंने तो यह कहा आपको कि ऐसे कारकरम ऐसे कार्योजना मुदी जी के उसमें सरकार में और अध्भूत है अध्भूत है छुटी छुटी बातों का ध्यान रखते है उनको क्या ऐसा जरूवत है जिनके कारान वो परिशान है और यह सिर्फ 36 गड़ या बस्तर की बात नहीं कर रहा हूं पूरे देश में देखिए ऐसे नमालूं 138 करोर से भी ज्यादा की जन संक्या वाला सबसे बड़ा लोगतंत्र है और मोदी जी और समुचित रूप से नहीं इसको भाजपा का परिवार बढ़ रहा है कॉंग्रेस में लोग बहुत कांग्रेस के जो पुराने कार करता है और जो जिनकी छवी बहुत अच्छी है जिन लोगोंने बहुत लंबे समय तक भाजपा में काम किया है पूरूर के जनप्रदिती वर्तवान में जयंता नहीं है हर कोई ऐसा नहीं है भ्रस्टाचार अत्याचार अनाचार पांस साल में देखा जनतान देखाए तो जिनको इसके किस्मत हो रही थी उन्होंने शुचा हुम तो अब देश को विकास के दृष्टी से जो आगे ले जा रहे उसके राजनीथि उस राजनीतिक गल्हाम शामील होंगे, उनका स्वागात, ते लिगू